और मैं आलोक जी आप बिल्कुल सहमत हूं उनसे, आलोक जी आपसे मैं बिल्कुल सहमत हूं। हमारे शो पे, हमारे चैनल पे ना निजी कमेंट, निजी हमले, पर्सनल अटैक नहीं, रुक जाए धर्मवीर जी, नहीं धर्मवीर जी रुकिए ना प्लीज, नहीं ऐसे मत।
अरे मानक भाई मेरी बात का जवाब दिलवाइए ना इनसे। क्या इन्होंने हमारे एमएलए तोड़े नहीं तोड़े?
धर्मवीर चौधरी बिल्कुल नहीं, नहीं मैं अलाउ नहीं करूंगा।
आप बताइए, छत्तीसगढ़ में तोड़े, मध्य प्रदेश में तोड़े, राजस्थान में तोड़े, कैसी बात कर रहे हैं आप?
धर्मवीर चौधरी एक मिनट, मेरे दर्शक नहीं, धर्मवीर, धर्मवीर चौधरी एक मिनट रुक जाइए, नहीं प्लीज रुक जाइए धर्मवीर जी, कोई देखेगा ही नहीं, हमारा दर्शक पसंद नहीं करता ये सब, प्लीज समझिए इस बात, बिल्कुल पसंद नहीं करता है वो।
और यहां पर जो है ये कहेंगे कि वो तोड़ रहे हैं, वो खरीद रहे हैं। अरे अपने आप मंथन करो, अपने चरित्र में झांकिए आप। और भारत रत्न मिलेगा चौधरी साहब को तो इनके पेट में दर्द होगा।
धर्मवीर जी रुकिए ना एक मिनट प्लीज। Alok Sharma, अरे रुक जाइए, अच्छा ओके अब रुक जाइए।
मैं तो कह रहा हूं चार बार भारत रत्न मिलना चाहिए उनको, बार बार, हर साल मिलना चाहिए, और हर बार मोदी जी का धन्यवाद दूंगा मैं।
Alok Sharma आपकी बारी है, बोलिए। आलोक जी मैं सहमत हूं आपसे, मैंने सुना नहीं, लेकिन पर्सनल अटैक में आपको भी पता है मैं बिल्कुल अलाउ नहीं करता। मुद्दे पर बोलिए आलोक जी, मुद्दे पर आपकी बारी है, बोलिए।
नहीं मानक जी, मानक जी दिक्कत यह है कि तमाम एंकर्स में होड़ लगी है कि Congress को कौन कितना बड़ा अपशब्द कहे और कौन कितनी ज्यादा छूट दे दे। खड़गे जी बयासी साल की उम्र के हैं, हमारे पिता समान हैं उम्र में भी। क्या बकवास एक व्यक्ति करता हुआ चला जा रहा है, आप रोक नहीं रहे हैं उनको। 2014 के बाद से एक एफआईआर बता दीजिए जो मोदी सरकार ने की हो।
बकवास नहीं है ये आलोक जी, बताइए ना, मेरी बात का जवाब दीजिए। मैं आपसे सीधा क्वेश्चन कर रहा हूं।
यार इनको बुलवा लो भाई मानक जी, आप इनको, इन्हीं को बुलवाइए, आप ये बहुत
उन्होंने आपको,
ये बकवास खुद कर,
अच्छा बोलते हैं,
अरे अरे
बकवास कर रहे हैं, ये बकवास खुद कर रहे हैं,
इन्हीं को बुलवाइए।
अरे बोलने दीजिए भाई।
ये बकवास खुद कर रहे हैं। मैं इनको बोलने नहीं दूंगा कि शब्दों को संशोधित करें और बताएं मेरी बात का जवाब सही सही।
नहीं नहीं नहीं, अरे आप नहीं, धर्मवीर चौधरी, धर्मवीर चौधरी आप नहीं डिसाइड करेंगे ना, एक आप नहीं डिसाइड करेंगे।
ये मुझे बताएं कि इन्होंने एमएलए हमारे तोड़े नहीं तोड़े, लोकतंत्र को खत्म किया नहीं किया, वो कौन से कारण थे जब चौधरी चरण सिंह ने इंदिरा जी को जेल भेजा था?
आप आवाज बंद कर दीजिए, बिल्कुल बिल्कुल आवाज बंद कर दीजिए, आवाज बंद कर दीजिए। आपका माइक बंद है धर्मवीर चौधरी, आपका माइक बंद है।
बताइए मुझे आप। आपातकालीन देश में किसने लगाया था, बताइए आप मुझे।
आलोक जी, Alok Sharma आपको मैं दो मिनट दे रहा हूं अनइंटरप्टेड, अपनी बात करिए और मुद्दे पर बात करिए। आलोक जी बोलिए, आपकी बारी है।
देखिए मुझे लगता है, मैं मानक जी मैं शुरू से हर आपका जो सवाल था उसका मुद्दे पर जवाब दिया। बहन जी की क्या दिक्कत थी कि 2009 में चुपचाप आकर दरवाजे के बाहर आकर खड़ी हो गई थी, बाहर से आउटसाइड से सपोर्ट देंगे, Congress इतनी खराब थी तो काहे को अभी वो पिछले दो चुनाव में गठबंधन के में Congress के साथ गई थी 2017 में, अगर Congress इतनी खराब थी तो। अरे बहन जी ने तो बसपा के साथ भी सरकार बना ली, Congress के साथ भी, BJP के साथ भी, सत्ता से आगे कुछ चल नहीं सकता है उनका। और एक ईडी सीबीआई का कांस्टेबल भी दरवाजे के बाहर से निकल जाए तो वो BJP के दरवाजे पे पहुंच जाती हैं।
अरे मा, मानक भाई जरा मुझे बोलने का मौका दीजिएगा, दस सेकंड दीजिएगा मुझे, मैं पूछता पूछूंगा इनसे।
पूरा देश नहीं देख रहा है। अपनी पार्टी को उत्तर प्रदेश में अगर किसी ने खत्म किया तो वो मायावती जी हैं। मायावती जी ने पूरी तरह से BJP के सामने सरेंडर किया है और आज हालत यह है, इसीलिए एक दो विधायक पर आ गए, नहीं तो कहां मुख्यमंत्री रही वो दो दो तीन तीन बार उत्तर प्रदेश की। और हम भी कई बार उनके प्रशासन का वो करते थे कि यहां अच्छा प्रशासन है, लेकिन इसी तरह के प्रवक्ता जो हैं वो बसपा को मरवा देंगे। ऐसे तो प्रवक्ता भी नहीं है Congress उसके बसपा के ये, लेकिन जिस तरह की अभद्र शब्दावली है ये हो सकता है इनके यहां पर संस्कार होंगे, लेकिन मानक जी आपको रोकना चाहिए।
मैं दो सवाल पूछूंगा, उनका दो का जवाब नहीं मिलेगा इनके पास। मुद्दों पर बात करनी चाहिए, उम्र भी नहीं देखते हैं, उम्र हो गई है अब कि भाई किस तरह की शब्दावली का आप इस्तेमाल कर रहे हैं। BJP का प्रवक्ता इटली भाग जाएगा, अरे भाई 2014 से आपकी सरकार है, पकौड़े तल रहे हो, दो चार कांग्रेसियों को जेल में डाल देते।
अब रुक जाइए, ओके
केवल और केवल आरोप लगाकर भाग जाना, इलेक्टोरल बॉन्ड्स पर सुप्रीम कोर्ट इनको फटकार लगा रहा है,
दस सेकंड दस सेकंड दीजिएगा मुझे मानक जी,
ठीक है, ओके आलोक जी, अब एक सेकंड रुकिएगा, अब रुकिएगा, ओके मैं आप
आरोप हमारे ऊपर लगा रहे हैं।
दस सेकंड।
लेकिन दुर्भाग्य यह है कि देश उसी को सुन रहा है।
तीस सेकंड दे रहा हूं आपको, लेकिन निजी निजी हमला नहीं करेंगे Dharam Veer चौधरी।
नहीं, कोई निजी हमला नहीं होगा।
मुद्दे पर बोलिए, संयम से बोलिए, संयमित भाषा का इस्तेमाल करिए, बोलिए।
मैं मानक जी, दस साल यूपीए की सरकार चली मनमोहन सिंह जी के नेतृत्व में, हमने बगैर मांगे इनको समर्थन दिया।
नहीं, 2009 में क्यों आए थे बिना समर्थन मांगे,
अरे चुप रहिए आप, अब मेरी बात सुनिए पहले आप आलोक जी, चुप रहिए आप।
क्यों दिया था? Congress अगर इतनी बुरी थी।
मैं कह रहा हूं कि आपने बहन जी की सीबीआई जांच कराई थी, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने क्लीन चिट दी बहन जी को। आप इतने गिरे हुए चरित्र के हैं कि एक दलित की बेटी जो है कैसे आगे बढ़ रही है। और मान्यवर साहब काशीराम जी बता गए थे, बाबा साहब बता गए थे कि इस Congress से कैसे सचेत रहना है।
ओके मनोज सिंह काका को मुझे मौका देना पड़ेगा।